किसान भायो आज का वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग होने वाला है तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखेगा क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं ट्रेक्टर माउंटेड कुट्टी मशिन जिसका इस्तमाल आप वहां कर सकते हैं जब आपका या तो फिर बड़ा डेरी फार्म है या फिर आप कमर्शल तोल से कुट्टी के लिए अपने ऐसी फसलों की बुवाई करते हैं जिनके आप कुट्टी करके बैचते हैं तो आज के इस वीडियो में जो आप मशिन देख रहे हैं इसके बारे में पूरी जानकारी लेंगे कि यह मशिन किस और आज हम किसान को ट्रेक्टर मांटन चीम करते के कमाई कर सकते हैं और इसके बड़े लू कश्यां करने के साथ-थलंदे के परतसे और जो बड़े वार्म होते हैं प्रसुओके उसbaum होचिसको को यूज कर सकते हैं हम इसका में जानना चाहेंगे में को कहाँ सब्सक्राद के इसको कहा जब यूज़ा करें तो वह भी घर के इन दर चारा कटवाते हैं bus बींच करते हैं दंदे के साथ सब इसको परफेज करते हैं अपने अपने फार्म पर इसका यूज्ट कर सब्सक्राइब koska बड़े वहां इसका यूज कर सब्सक्राइब एसके जो फीचर्स हो इसके एक धिये कि संद्य स्रीक्रीदिय Garebox के साथ किसान बेविक करें कि इसका अब करण को सेटप कि अपने की इच्छा के नुसार कुट्टी कि साइज मिल सके तो दिखाते हैं को डिए बोक्स के बारे में इसमें अमने 3-speed वाला गेर बॉक्स लगाया हुआ इसमें किसान भई क्टी कार सकता है जैसे अमने सेट अप किया होगा दूसरे नंबर के गार के उपर आठ अम हम कुट्टी आने वाली है और जो एक नंबर वाला गार है उसके पर मार मिह बिच नहीं के बैगा हुआ लिए इसके अलावे किसान चाहे कि हमको मोठी करनी है यह बारी कपर दो इसको साइज के Defense आपके तो प्रट्टी मोटी हो जाएती। को जाए बिल्कुल। फिर चीज आती है के जैसे कभी मढूं हम दाल रहे हैं उस टाइम पर हमने ज्यादा एक बार में अपने जो घास उसको डाल दिया फिर फशके बिल्कुल तो उसके लिए इसको अगर रिवर्स करना है तो उसके लिए इसको रिवर्स कर सकता है उसको जटके मारने की कोई जुरूत नहीं है और कभी भी गेर बॉक्स के लिए तो आग बिल्कुल सबसे पहले हम किसान बाई को बताने वाले किसमें दो मोडल आते हैं एक आता है पांच इंची चैचिस के अंदर उसके अंदर हमने केवल और केवल एक सेट अप कर रहा है पूल्लियों का इसमें केवल एक ही ओप्शन है चार बेल लगा रिखी है लेकिन जो बड यह लोग वाला सिश्टम है कर लगा कि छोड देंगे चाहिए आप उसको निकालो निकालो कभी भी निकलेगा नहीं आगे लेंगे तो इसके लावा आजे जाल सकती है ड्यूसरी बात वील की जो लंबाई है वमने डाल रही है मार्केट की मशीनों में 30 इंची का वील भी आता है लेकिन हमने इसको बढ़ा कर रहा है ताकि ट्रेक्टर पे लोट कम से कम आए और ट्रेक्टर को एक गंटे कंदर ज्यादा वो काम कर दे मसीन कि आलावा जो में चीज होती ही मसीन अंदर वहता है फिलम लगाते है जो फिल मुट लगाते हैं गशती है गेहह से छ ईखते हैं आपको अंदर भी साथ इसके आलावर कि भात रहें तो 40 तो में बूट है इसे कि ए क्ासित है वह आप जो अप जो डेक पा रहा है उसके जो दिख रहोगा आपको बिलकुल हमने गेप इसलिए रखाया है कि चुट्टी कट के ड्रम के देर गिरती है तो इस कट के माधियम से ऑनने तो दोन तरफ जाएगी उससे दो फाइदे होंगे फैला फाइदा की बात करें, जो कुटिक कटके ड्रम में गिरेगी तो दोन तरफ हो जाएगी उससे फाइदा मिलागी कि ट्रेक्टर पे लोड कम आएगा और जो सून्ड की बात करते हैं कि हमने इसको बड़ा कर रहा है चार फूट पाँच फूट तो अगर अगर अपन इसको एक्ष्टा बॉक्स लगा कि बड़ी करें तो यह प्रोपर काम करेंगी और दूसरी बात जो कुट्टी कटती है तो प्लेन चक्के में क्या होता है कि जो फील के जो टकराती है तो उसका जाता है तो इस कट के माधिम से और कुट्टी में चूसे भी नहीं आएंगे और कुट्टी किसान बैयों को आपको पता है कि बहुत मेनस से वह चारा घर पे लेकर आते तो उनको चारा बहुत बड़े क्वालिटी का चीए तो उससे साब से में इसको सेट अप किया हुए अ किसान बैयों को सेम साथ में देने वाले हैं अब सर जैसे इसको साथ ही मुझे स्खांट ए help जैसे कीसानों को अलग इकजानों के अलग ड़िवांद होती है दिसकी को बर्दों बिल्कुल किसी को अपने ट्राइटर में बरना है किसी को जो बड़ा वाला ट्रा उसमें बरना है तो उसका आउटपूर का कितना इस्सेटम के बात करें तो एक गंड़े के अंदर 8000 किलो म्सीन आसाने सर्फ चारा कार देगी अधैकर लोड करने की बात करें तो उसमें इस को यूज कर सकता है जहां चाहिए वो कुट्टे को बार निकाल सकता है अब उसके बाद सर जिसका इसका जो इंपूट वाला जो सिस्टम है वो आप थोड़ा सामें पीछे चलके दिखाए बिल्कुल सर इसमें हमने पीछे कंवेर बेल्ट लगाया हुगा है और कंवेर की पराले के बनाते हैं बात करते हैं रोलर के बारे में जो रोलर आप देख पा रहे हो बहुत ही अच्छी पिटिंग साल उसको सेट अप किया हुआ है ताकि जो चारह इस पर लिपटता है तो एकसल में कभी बेंडनी आए इसके लिए इसको अलग जो आप एंगल देख रहे ह हुआ है ताकि इसमें चारह लिप जल लिपते नहीं इसके अलावा इस हेड की बात करें तो 12 इंची चोड़े इस हेड की बार से हैं और आगे से 11 इंची है ताकि जो चारह इसमें जाएगा अंदर तो चिपक के जाएगा जिसे कुट्टी में चूसे नहीं आएंगे और इसमें क्या होता है जैसे बन चारह दे रहे हैं तो चारह जैसे हमनें दो पूली दी तो उसके लिए मिनें एक नट दिया हुआ ताकि किसान बगर कम के प्छिटिन चारह काड़ता है तो इसको कसना पड़ेगा ताकि वह लोड पे रहे और चारह को बिलकुर चिपका के आग में एक तूलवक्स लगाया हुगा है इसमें किसान बाइ अपने जो हम साथ सामा देते हैं जैसे गलेंडर हो गया जवाड़ी हो गई ब्लेड हो गया उसको रख सकता है इसके लावा हमने टायरों के पर एक मर्गाट लगाया हुगा है ताकि जो मिट्टी बगर होती है उससे क अब बात करें तो इसको चलाने के लिए हमें मिनिमम कितने एच्प का ट्रेक्टर चाहिए हो एक बेरिंग के नरे दो बेरिंग है पीचे वाले में जो आगे वाला पेडिसल उसमें दो बेरिंग लगे हुए अब सर जैसे आपने सारी डिटल बताई दी है मैं एक चीज इतन काफी अलग-अलग कुट्टी मशीने देखते हैं किसान आपकी मशीन को ही क्यों पर्चेस करें उसके बारे में जैसा कि हमने आपको बताया कि इसका जो सेट अपे हैड का जो फिटिंग का जो लोगी क्वालिटी का वील की फिटिंग का वह इंपोर्टेंट होता है कि कुट रूटी कि मिल सकती अब अगर कोई किसान से खरीदना चाहे तो इसकी कीमत कितनी है और कैसे इसको सकते सब्सक्राइओ हो यह कैकड़ी कर सकते हैं जो बाहर के is बइंग कर。 माल को डिस्पेश करेंगे तीज़िए पोणोंडर के निकाल माल को माल को पहुच्च जाएगा कीमत की बात करें तो इस मसीन की कीमत अ 1,55,000 रूपए प्लेक्चुर ओइसे कीमत है प्लिक्टॉ assure ! तो सर नॉर्मल सी बात अगर लोहा बढ़ेगा तो रेट भी बढ़ेगा अगर लोहा कम होगा तो हम रेट भी इसकी कम करने वाले हैं यानि कि वो टाइम के कोडिंग जो मार्केट में चलता रहे गा रेट उसके हिसाब से उपर निचे होता है बिल्कुल सर अब उसके बाद ज कि किस तरीके से यह जो ट्रेक्टर माउंटेड अपनी कुट्टी मशीन है आप इसका इस्तमाल कैसे कर सकते हैं साथ ही इस मशीन के आपने फीचर्स भी आज के इस वीडियो में जाने उम्मीद ही कि आपको मारा आज का वीडियो पसंद आयोगा अगर यह वीडियो पसंद अगले वीडियो में तब तक लिए दन्यवाद